Hello friends, welcome to GYAN PARK. तो दोस्तों, आरआरबी ने ALP CBT-2 का जो रिजल्ट है अभी तक कुल टोटल तीन बार रिवाइज कर चुका है और इसको लेकर के काफ़ी स्टूडेंट्स में आक्रोश है, गुस्सा है, फ्रस्ट्रेशन है और ये सारी चीज़ें जेन्युइन भी हैं, क्योंकि दोस्तों जो RRB ALP की जो भर्ती है वो पिछले डेढ़ सालों से चल रहा है और अभी तक कंप्लीट नहीं हो पाया है और आगे भी अभी कितना और वक्त लगेगा इसका भी कुछ अंदाज़ा नहीं है। तो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा कि इसको लेकर के जो भी नुकसान हैं इस, इसको तो सबको पता होगा, लेकिन इसका एक बहुत बड़ा फ़ायदा है दोस्तों। ये सिर्फ उन लोगों के लिए नहीं कि जो जिनके रिजल्ट में इशूज हैं या जिन्होंने ट्वीट किया है, साथ ही दोस्तों इस REVISED RESULT का उन लोगों को भी फ़ायदा है जिनके मार्क्स अच्छे आ रहे हैं और इनको कोई फ्यूचर में प्रॉब्लम ना हो, तो ये भी एक बहुत बड़ा फ़ायदा है इसका। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ऐसी क्या फ़ायदा है जिसको आप जानना चाहिए। तो वीडियो को दोस्तों स्टार्ट करने से पहले मैंने आपको सबको सबसे पहले बताना चाहूँगा कि इसकी जो लॉसेस है वो सबको पता है कि जैसे काफ़ी लोगों की स्ट्रैटेजी में प्रॉब्लम आ रही, जो अपकमिंग एग्जाम्स हैं उन्होंने काफ़ी लोगों ने साइको एग्जाम्स के लिए टिकट भी बुक करा ली थी, उसको भी कैंसिलेशन कराना पड़ा। साथ ही इसमें काफ़ी लोगों के बार बार रिजल्ट जारी होने में काफ़ी लोगों की शिकायतें आ रही थी, कंप्लेंट्स आ रही थी, वो भी एक प्रॉब्लम था ही। ऐसे लगभग बहुत सारे इशूज़ थे, लॉसेस थे जिसे आप लोगों ने भी फील किया होगा। और दोस्तों इसकी जो रेलवे की इसमें कह सकते हैं कि गलती या फिर जो इनको करना चाहिए कि इन्हें अपने एग्जाम्स के लिए कमेटी बनानी चाहिए अच्छी सी, या फिर जो कमेटी भी होगा तो उसे एक रिवाइज करना चाहिए अपनी कमेटी को ही कि जो भी क्वेश्चंस वगैरह सेट किए हैं क्वेश्चन ऐसे सेट करें पहली बार में ही कि कोई उसमें फॉल्ट ना हो, और अगर कोई क्वेश्चन फॉल्ट भी आ रहा है तो जब कैंडिडेट ऑब्जेक्शन करता है तो उसे ही फर्स्ट टाइम में सारी चीज़ों को रिजॉल्व कर ली जाए। जैसे कि अगर 10 सेट ALP CBT-2 का पेपर हुआ था तो आप देश में इतने सारे आईटीएन हैं, इतने इंजीनियर्स हैं, इतने स्कॉलर्स हैं, इतने रिसर्चर हैं, तो किसी को भी हायर करके आप जो है 10 अगर कैंडिडेट को भी हायर करते हैं और एक कैंडिडेट को एक सेट भी दे देते हैं तो सारी चीज़ों को एक दिन में उसे दूर करके और बाकी एक एल्गोरिथम में फिट करके आपका जो आंसर की है उसे दे सकते हैं अच्छे से। इसके बाद दोस्तों मैं बात करूं तो इसकी बेनिफिट्स क्या हैं, तो दो, दोस्तों यही ये सबको जानने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके क्या बेनिफिट्स हैं, और इसे दोस्तों आप लोग पॉजिटिव में लेके चलिए ताकि आपकी कोई भी अभी जो स्टडी करने में प्रॉब्लम आ रही कि फिर REVISED RESULT कब आएगा और अपकमिंग एग्जाम्स के लिए भी काफ़ी टेंशन हो रहे हैं, तो इसको मैं इसमें डिस्कस करता हूँ। दोस्तों एक बार आप सोचिए कि अगर आपका रिजल्ट रिवाइज नहीं होता और पहली बार ही जो रिजल्ट आपका आया और उसे रेलवे ने मनमानी तौर पे उसे जारी कर देता, फाइनल कर देता और उसके बाद आपका साइको एग्जाम्स भी करा लेता और साइको के बाद फिर डीवी, डीवी के बाद मेडिकल, मेडिकल के बाद आपकी अपॉइंटमेंट मिल जाती। या फिर पहली बार रिवाइज किया और दूसरी बार फिर रिवाइज किया और अगर उस सेकंड टाइम में ही ये भी चीज़ें फाइनल कर दिया होता जो अभी मैंने बताया कि साइको, साइको के बाद डीवी, डीवी के बाद मेडिकल और आपको अपॉइंटमेंट मिल जाती, तो अगर ऐसी हो जाती है और रेलवे अपनी मनमानी करता और जो लोग ट्वीट किए थे, मेल किए थे, उसको कोई भी रिस्पॉन्स नहीं देता, तो दोस्तों ज़रा सोचिए कि ये लोग इसमें से अगर हज़ार लोगों की प्रॉब्लम है तो उसमें कुछ ना कुछ एक दो लोग ऐसे ज़रूर होंगे जिनको अपने रिजल्ट पे एकदम कंफर्मेशन होगा कि वे लोग क्वालिफाइड हैं बट उनको फेल कर दिया गया। तो ये लोग डेफिनेटली कोर्ट जाएंगे दोस्तों, फ्यूचर में ज़रूर कोर्ट जाएंगे और कोर्ट में थोड़ा सा टाइम स्टार्टिंग में लगेगा, बट जब कोर्ट में इनकी जो केसेस हैं, जो इनकी याचिका है, जब इस पर सुनवाई होगी और दोस्तों जब सुनवाई होगी तो आप जानते हैं कि सुनवाई होगी तो डेफिनेटली अगर इनकी सारी चीज़ें जो डॉक्यूमेंट सही हैं, इनके रिजल्ट सही हैं, तो जब सुनवाई होगी तो आप इंडियन जो कोर्ट का सिस्टम जानते हैं कि एक बार कोई चीज़ चली जाती है कोर्ट में तो उसका जो रिजल्ट है कितने दिनों बाद आता है, और कभी तो कभी दोस्तों ये तीन चार साल पाँच साल तो लगते ही लगते हैं। साथ ही साथ कभी अगर रेलवे को ज़्यादा ही अगर इशू जैसे मिल गए तो ऐसे मैटर मिल गए तो आपको पता है कि जो आपकी जो भर्ती चल रही है वो कैंसिल भी हो सकती है, जैसा कि आपने पिछली बार एसएससी के एग्जाम्स में देखा होगा, एसएससी सीजीएल 2017 में, उसमें जो अगेन आपका एग्जाम होने वाला, खैर वो तो आ, पेपर रिलीज लीक को था, बट इसमें भी अगर दोस्तों अगर रिजल्ट में काफ़ी लोग को इशू जो आते हैं तो इसमें रेलवे का तो लॉस ही लॉस है दोस्तों, क्योंकि इसके जो खर्चे जो होते हैं, जो इकोनॉमिकली खर्चे जो होते हैं वो पेपर कराने में वो तो लॉस है ही। साथ ही आप लोग जरा एक बार सोचिए, अगर अभी आपका पंद्रह दिन बीस दिन एक महीना डिले हो रहा है तो ये चल जाएगा, इसे आप लोग एक बार टॉलरेट कर लोगे। बट अगर आप फ्यूचर में ज्वाइनिंग लेटर पा गए और उस समय आपका रिजल्ट कैंसिल कर दिया गया और इवन रेलवे ने किसी के याचिका पर ये बोल दिया कोर्ट ने कि अब आपकी जो एग्जाम है वो भी कैंसिल होगी, फिर से होगी, तो सोचो उस समय कितना पेनफुल होगा आप लोगों को। तो दोस्तों यही चीज़ों को अवेयर कराना था मैं मुझे इस वीडियो में, जिसे आप लोग एक बार सोचिएगा और अपनी भी राय दीजिएगा कमेंट बॉक्स में बता करके कि क्या ये चीज़ें सही हो रही कि गलत हो रही है। माना कि दोस्तों इसमें रेलवे की बहुत बड़ी फॉल्ट है, जो अपना कोई भी चीज़ बिना सिस्टम के पता नहीं कैसे कर रहा है कि रिजल्ट में बार बार प्रॉब्लम आ रही है। लेकिन दोस्तों जो मेरे ख्याल से रिजल्ट रिवाइज हो रहा है तो इसको जो भी इशूज हैं, मैं कहता हूँ दस कैंडिडेट को भी इशू है तो इसे भी रिजॉल्व कर लेना चाहिए, बल्कि इससे रेलवे पे स्ट्रिक्टली अच्छे से रिजॉल्व करना चाहिए कि एक ही बार में हो जाए। तो दोस्तों यही बताना था इस वीडियो में कि आप लोग एक पॉजिटिविटी के साथ अपनी प्रिपरेशन जो है अपकमिंग चीज़ों पर ध्यान दो, और जो लोग पास हो बिल्कुल टेंशन मत लो कि आप लोग को फेल कर दिया जाएगा, क्योंकि दोस्तों रिजल्ट में जो चेंजेज आएंगे वो सबके साथ आएंगे। और आप लोग ज़रा सा पेशेंस रखो। इसका मैंने बता दिया ही आपको कि आपको कोर्ट मैटर से फ्यूचर में इससे एक निजात मिल जाएगी जो अभी कर रहा है रेलवे। तो दोस्तों रेलवे भी यही सोच के कर रहा है कि जो एसएससी के साथ हुआ वो रेलवे में ना हो, क्योंकि इसमें रेलवे एक सेंट्रल गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी बदनामी होने की भी काफ़ी वो रहती है। तो इसीलिए दोस्तों ये रिजल्ट जो है बार बार रिवाइज कर रहा है। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो को वीडियो आपने काफ़ी आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा, आपको कुछ जानने को मिला होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि रेलवे से जुड़ी हुई जो भी अपडेट्स मैं लाता रहता हूँ और वो आपको मिस ना हो। तो चलिए दोस्तों एक नए वीडियो में मिलते हैं नए वीडियो नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।